नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel aao cook karein with yogita yojana में। आज मैं बना रही हूँ मशरूम, वो भी ढाबा स्टाइल में। बनाना जितना आसान है, खाने में उतना ही लाजवाब है। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए।
तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। ढाबा स्टाइल मशरूम बनाने के लिए सबसे पहले तो मशरूम को हम धो के साफ़ कर लेंगे। अच्छे से धो लिया, इसको पोंछ के मैंने इसको कट कर लिया है। दो या चार पीस में कट कर लें। अब मशरूम में मैंने डाल दिया है मीट मसाला इसको मैरिनेट करने के लिए। आप मीट मसाले की जगह किचन किंग मसाला या सब्जी मसाला डाल सकते हैं। इसको मैरिनेट करके 10-15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। कढ़ाई में डाल दिया सरसों का तेल। तेल गर्म हुआ तो इसमें डाल दी है दो लौंग और जीरा। जीरे को हम अच्छे से भून लेंगे। जीरा भून चुका है। अब बारीक कटा हुआ बड़े साइज का प्याज मैंने डाल दिया है, इसको भी भून लेते हैं। साथ ही मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से इनको भी भून लेंगे और ये भुन चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटर की प्यूरी। टमाटर को मैंने पीस के रख लिया था। इसमें डाल दिया है मैंने हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। अच्छे से मिक्स करते हैं और टमाटर के साथ मसालों को भून लेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी और इसको कवर करके हम थोड़ी देर पकने देंगे। आंच हल्की रख लेते हैं। टमाटर जब तक पक रहा है हम आगे की तैयारी करते हैं। एक पैन में मैंने डाल दिया है बटर। बटर को मेल्ट होने देंगे। बटर मेल्ट हो चुका है। अब जो हमने मशरूम को मैरिनेट करके रखा था उसको डाल दिया है। थोड़ा सा नमक और बारीक कटा अदरक और हरी मिर्च डाल दिया है। इसको लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट मैंने भून लिया है। मशरूम भुन गया है, इसको बंद करते हैं और अब देख लेते हैं कि हमारा टमाटर पका है नहीं। टमाटर पक चुका है। देखिए अब इसमें जो हमने मशरूम को बटर में फ्राई कर लिया था, भून लिया था, उसको डाल देते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा पानी और आधा चम्मच गरम मसाला। मिक्स कर लेंगे और कवर करके इसको पकने देंगे। लगभग दो मिनट मैंने इसको पकने दिया है। इसको और टेस्टी बनाने के लिए इसमें फ्रेश मलाई डाल दी है। मलाई या क्रीम आप डाल लें, इससे बहुत टेस्ट बढ़ जाता है। इसको थोड़ी देर पकने के बाद अब मैंने डाल दिया है हरा धनिया। ये टेस्टी सा हमारा मशरूम बनके तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई।